हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विस के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। ये देखिए क्या लिखा है हमने आपके लिए। MISSION UPPCS prelims 17 मार्च 2023 को ये एग्ज़ाम होना है। 30 दिन लगभग शेष रह गए हैं और इन 30 दिनों का यूटिलाइजेशन किस प्रकार से किया जाए कि हमारा ये प्री 100% क्लियर हो। तो इसमें क्या कर सकते हैं आप, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देखेंगे नंबर एक, MCQs देखेंगे नंबर दो, तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है स्टडी फॉर सिविल सर्विस के इनिशिएटिव से, से जुड़िए और जो MCQs अवेलेबल हैं 35 क्वेश्चन पेपर्स उनको परचेज कीजिए और अपनी सफलता को सुनिश्चित कीजिए। अपने स्तर से भी पढ़ाई करते रहिए और हमसे भी जुड़िए, ठीक। तो इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखकर मैं आज 20 क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा आपसे। कुछ फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं लेकिन एग्जाम में रिपीट होते रहे हैं और होते रहेंगे, ठीक। तो आइए शुरुआत करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए पहले क्वेश्चन की। और पहला क्वेश्चन उठाया गया है modernindia से, ठीक है। modernindia क्वेश्चन है, स्वदेशी आंदोलन की आधिकारिक घोषणा किस वर्ष की गई थी? हर कोई जानता है 1905 को की गई थी। indiannationalmovement में हम देखें तो स्वदेशी आंदोलन पहला एक बड़े स्तर का आंदोलन था, व्यापक स्तर का आंदोलन था, जो कब शुरू हुआ था? बंगाल विभाजन की घोषणा के बाद, जो कि अगस्त में की गई थी, ठीक। यहाँ क्वेश्चन एक चीज़ और जोड़ा जा सकता है कि बंगाल का विभाजन प्रभावित कब हुआ? उसका आंसर होगा 16 अक्टूबर 1905। ये डेट भी याद रखनी है। तीसरी बात, भारत सरकार ने किस वर्ष 7 अगस्त को हथकरघा दिवस के रूप में मनाया? 7 अगस्त को ही क्यों चुना? क्योंकि 7 अगस्त 1905 को ही स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत मान ली जाती है, इसलिए। और क्योंकि उसमें स्वदेशी चीज़ों को अपनाने की ही बात कही गई थी, उसी आधार पे ये आंदोलन शुरू किया गया था, इसलिए हम देखते हैं कि इस आंदोलन का बहुत महत्व है। गांधी के आने से 10 साल पहले की बात है ये, ठीक। काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है ये आंदोलन और नई दिशा और दशा हमको देखने को मिलती है जैसे जैसे हम इस आंदोलन के बाद आगे बढ़ते हैं हिस्ट्री में, ठीक। इसका आंसर क्या है? 1905, याद रखेंगे। ये घोषणा हुई थी जिस समय, उस समय वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड कर्जन। ये बात भी आपको पता होगी। बाकी लॉर्ड कर्जन के बारे में भी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं कि इनके समय में और कौन-कौन सी गतिविधियां हुई, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 32, कांग्रेस में उग्रवाद चरण के प्रमुख नेता कौन थे? आप जानते ही हैं कि कांग्रेस की जब स्थापना हुई तब से राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत मानी जाती है 1885 से 1947 तक।
इस पूरे पीरियड को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, मॉडरेट, एक्सट्रीमिस्ट और गांधीयन एरा। मॉडरेट पीरियड चलता है 1905 तक, उसके बाद जो दूसरी पंक्ति के नेता होते हैं वो सामने आ जाते हैं, क्योंकि उनको मॉडरेट लीडर्स के कार्य, जो कार्य प्रणाली है वो उनको पसंद नहीं थी। तो पूछा गया है उग्रवाद चरण के जो प्रमुख नेता थे उनसे कौन से थे? गोपाल कृष्ण गोखले और फिरोज तुगलक, सॉरी फिरोज शाह मेहता, ये तो थे मॉडरेट के, तो ये आंसर नहीं हो सकता। महात्मा गांधी भी आए ही नहीं थी, सुभाष चंद्र बोस भी अभी मुश्किल से सात आठ साल के ही होंगे, है ना। तो इसका आंसर क्या होगा? बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल। लाला लाजपत राय को भी इसमें जोड़ा जा सकता है। तो इसका आंसर क्या है आपका? इसका आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल। और भी कई सारे क्वेश्चंस इसके आसपास बनाए जा सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, उन्नीस सौ नौ के अधिनियम को इस नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। आसान सा सवाल है, मॉर्ले मिंटो बच्चा बच्चा जानता है, ठीक है। इसके प्रावधान क्या क्या थे, जिसमें से अधिकतर बातें हमको पता रहती हैं कि मुस्लिम इलेक्टोरेट सेपरेट इलेक्टोरेट्स अलॉट कर दिए गए थे मुस्लिम को, लेकिन और भी कुछ चीज़ें इसमें थी, उसको भी हो सके तो देख लीजिएगा। आंसर इसका क्या है? थर्टी थ्री का सी। मॉर्ले कौन है? Secretary of the state. Minto कौन है? वाइसरॉय है। Morley Minto reform. Question number thirty four, किस अधिनियम ने भारत के केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी थी? आप ये जितने भी एक्ट देख रहे हैं ना, regulating act, Pitt's India act, charter act हो गया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, ये सारे जो क्रम आपको दिखाई दे रहा है ये क्या चीज़ है? क्योंकि भारत की सिर्फ आज़ादी की ही लड़ाई नहीं चल रही थी, आप जानते ही हैं, हमको कॉन्स्टिट्यूशन भी चाहिए आज़ाद भारत का। तो हम कह सकते हैं कि ये जो एक्ट आपके सामने लिखे हुए हैं ये एक प्रकार से एक प्रकार का संवैधानिक विकास दिखा रहे हैं। क्या दिखा रहे हैं? संवैधानिक विकास। तो ये क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट। आंसर इसका है आपका बी, पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक, भारत के केंद्रीय प्रशासन की नींव रखता है। अब चलते हैं एंशिएंट इंडिया में। सिंधु घाटी सभ्यता किसके लिए जानी जाती है? बहुत ही आसान सवाल दे दिया यहाँ तो। अर्बन सिविलाइजेशन थी, ठीक, भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में स्थापित हुई थी, काफ़ी लंबे समय तक बनी रही और उसका धीरे धीरे पतन भी होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं यहाँ से भी, तो ज़रूर इसको पढ़िएगा, नेग्लेक्ट मत कीजिएगा, ठीक है। रिवीजन के दौरान भी कई सारी चीज़ें याद आ जाती हैं। आंसर इसका क्या है? शहरी नियोजन। थर्टी सिक्स, फिर से modernindia के क्वेश्चन देखते हैं। हिंदू महासभा के गठन का निम्नलिखित में से कौन सा कारण था? धर्मनिरपेक्ष को बढ़ावा देना, मुस्लिम लीग के प्रभाव का मुकाबला करना, ब्रिटिश राज का समर्थन करना या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विरोध करना। जाहिर सी बात है कि इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पंद्रह में, ठीक है, और इस समय तक मुस्लिम लीग का प्रभाव धीरे-धीरे बढ़ रहा था। तो मुस्लिम लीग कह सकते हैं कि कम्युनलिज्म की शुरुआत मानी जाती है उन्नीस सौ छह से। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे indiannationalmovement में तो उसका एक चरम रूप हमको देखने को मिलता है।
तो एक तरीके से काउंट पॉइस तैयार किया गया किसका? मुस्लिम लीग का, जिसका नाम है क्या? हिंदू महासभा। स्थापना इसकी हुई थी हरिद्वार के कुंभ मेले में। वेरी इंपॉर्टेंट। हो सके तो कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे भेजिए कि इसकी स्थापना करी किसने थी। ओके, अच्छा एक चीज़ और, अगर आपको स्टडी फॉर सिविल सर्विस के इनिशिएटिव से जुड़ना है या कोई चीज़ परचेज़ करनी है तो आप इन नंबर्स पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है, ठीक, और अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन तो बहुत ही प्राचीन भारत का है। नवपाषाण चरण के दौरान सिंधु क्षेत्र के बाहर देहाती और कृषक समुदाय मुख्य रूप से कहाँ पर स्थित थे? ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, UPSC भी यहाँ से क्वेश्चन बनाती है, ठीक है। तो ज़रा छोटा सा मुझे नक्शा बनाने दो और उसमें देखो ये कहाँ की बात हो रही है। ये तो हो गया इंडिया का रफ मैप, और ये वाला जो पार्ट है ये है आपके इंडस वैली सिविलाइजेशन का। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन भारत के एक स्पेसिफिक पार्ट में थी, सब जगह तो नहीं थी। तो भारत के जो क्षेत्र हैं इससे बाहर वाले, उसको हम क्या कहेंगे? आउटसाइड रीजन कहेंगे, outside Indus valley civilization region. तो भारत के अलग-अलग हिस्सों में पेस्टोरल कम्युनिटीज़ रहा करती थी। कौन रहा करता था? पेस्टोरल कम्युनिटीज़, यानी कि कृषक समुदाय जो पशुपालन भी करते थे। सवाल यह है कि ये कहाँ थे? गंगा के मैदान में थे? जी नहीं। दक्कन के पठार में थे? जी हाँ। तो ये आपको आंसर मिलेगा इसका कि जिसकी बात हो रही है पेस्टोरल कम्युनिटीज़ की, वो लोग कहाँ पर रहते थे? डेक्कन प्लेट्यूज के पास। थार रेगिस्तान हो नहीं सकता, हिमालय क्षेत्र हो नहीं सकता। आसान लेकिन इंपॉर्टेंट, ठीक। अच्छा क्वेश्चन मानूंगा मैं इसको थर्टी सेवन्थ को। अब सीधे बढ़ जाते हैं, सीधे उतने एंशिएंट से थोड़ा सा मॉडर्न में आ जाते हैं। जवाहरलाल नेहरू के विकसित समाजवादी समाज के दृष्टिकोण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? नेहरू एक मिश्रित अर्थव्यवस्था में विश्वास करते थे जहां निजी क्षेत्र और राज्य दोनों अर्थव्यवस्था को निर्देशित करते हैं। अच्छी बात है, ऐसा इनका विश्वास था, तो ये स्टेटमेंट ठीक है, गलत नहीं है। नेहरू के दृष्टिकोण में राज्य नियंत्रित औद्योगिकरण शामिल था, ऑब्वियसली, यानी कि state control economy, industry industrialisation. Nehru कृषि सुधारों और भूमि पुनर्वितरण में विश्वास नहीं करते थे। एक लास्ट वाला भी पढ़ लेते हैं। नेहरू की विदेश नीति गुट निरपेक्ष के सिद्धांत पर आधारित थी। बिल्कुल सही बात है। इनके जो स्टेटमेंट है वो सारे सही हैं सिवाय सी के। तो आंसर क्या होगा इसका? सी। कृषि सुधारों और भूमि पुनर्वितरण में इनका विश्वास था, ऐसा नहीं है कि नहीं था, था। अच्छा क्वेश्चन है, इसी के इर्द गिर्द भी समाजवाद से भी कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो प्लीज़ ध्यान दीजिएगा। थर्टी नाइन्थ, प्रारंभिक मध्ययुगीन भारत में चोल साम्राज्य की स्थापना या संस्थापक किसने, कौन था उसका संस्थापक, क्वेश्चन पूछा गया है ये।
तो आप जानते ही हैं कि भारत में हमेशा से सिर्फ एक राजा का शासन नहीं रहा, कई सारे साम्राज्य भारत के अलग-अलग हिस्सों में बनते रहे हैं। तो चोला वाला एम्पायर जो था वो यहाँ पर था, और इससे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि पल्लव डायनेस्टी हुआ करती थी। ठीक है, तो लगभग नाइन्थ सेंचुरी के आसपास हम देखते हैं कि पल्लवों के सामंत हैं एक प्रकार से कौन, चोलास, जिसमें से आंसर मिलता है यहाँ पर विजयालय स्वतंत्र करता है अपने आप को और चोल साम्राज्य की स्थापना करता है। ठीक, उसका आंसर क्या है, C. Culture wise Chola empire is very important, यहाँ से भी क्वेश्चंस बनते रहे हैं, तो थोड़ा से टर्म्स यहाँ पर टफ होते हैं पढ़ने के लिए, लेकिन इंपॉर्टेंट मानेंगे इसको हम। चोल एम्पायर को बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, ना ही पल्लव को। इनफैक्ट छोड़ने जैसा बहुत कम है, पढ़ने जैसा बहुत ज़्यादा है। ठीक है, सॉरी बच्चों, क्या कहा जाए, पढ़ना ज़्यादा है तभी ये इतनी इंपॉर्टेंट पोस्ट मिलती है। किस सुधार आंदोलन का उद्देश्य भारत में सती प्रथा और बाल विवाह को समाप्त करना था? देखिए नाइनटीन्थ सेंचुरी में, यानी कि 1800 से लेकर 1899 तक हम देखते हैं कि समय-समय पर कई सारे सुधार देखने को मिले हैं। दो प्रकार के सुधारों का उल्लेख है, आप इसको देखिए और समझिए। तो we have a reference of two kind of development. Renaissance कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, भारत में रेनेसां की शुरुआत लेट हुई, ठीक है, लेकिन हुई और आई ओपनर थी, यानी कि आंख खोल देने वाली। तो इसमें हमको देखते हैं पुनर्जागरण में दो प्रकार के आंदोलन देखने को मिलते हैं, एक रिफॉर्म था और एक क्या था, रिवाइवल था, यानी कि पुनरुद्धार। तो ब्रह्म समाज को तो मैं रखूँगा किसमें, रिफॉर्म में, और आर्य समाज को हम रख सकते हैं किसमें, रिवाइवल में। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनता है ब्रह्म समाज वैसे। बाकी आर्य समाज, रामकृष्ण मिथुन मिशन, प्रार्थना समाज, ये सब अपने स्तर से चीज़ें कर रहे थे और लोगों तक, लोगों को जागरूक करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका निभा रहे थे। तो रेनेसां वाला पीरियड जो है modernindia में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ख़ास तौर पे UPSC यहाँ से बड़े ही अच्छे क्वेश्चन बनाती है। ओके, बहुत बड़ा चैप्टर है ये, ठीक है। पूरी पूरी शताब्दी में आपको कई सारे समाज सुधारक मुस्लिम समाज में भी देखने को मिलेंगे, हिंदू समाज में भी देखने को मिलेंगे, पारसी समुदाय में भी देखने को मिलेंगे। तो ये जो सेक्शन है आपके History का बिल्कुल भी छोड़ा नहीं जा सकता। It should not be overlooked, please remember this. Okay, एक आ जाता है क्वेश्चन पॉलिटी का, न्यायपालिका का प्रा-, प्राथमिक कार्य क्या है? कानून कहाँ बनते हैं भाई? कानून बनते हैं या तो संसद में या विधानसभाओं में। ठीक, कानून बनाने वाली संस्थाएं वे हैं। इसका काम है कानून लागू करना? जी नहीं, कानून लागू भी कौन करता है? संसद ही करती, सरकार करती है। कानूनों की व्याख्या करना ही इसका क्या है, सही आंसर है। तो 41 का आंसर क्या हो जाएगा, सी। ठीक है, चार स्तंभ हमारी डेमोक्रेसी के, जिनमें से एक न्यायपालिका है, काफ़ी चर्चा में बनी हुई है आजकल, किसकी वजह से? इलेक्टोरल बॉन्ड्स की वजह से, जिसको अभी परसों ही आ, हमारे जो चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड़, उन्होंने उसको पूरी तरीके से क्या कर दिया है, घोषित अनकॉन्स्टिट्यूशनल। इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक। 42, दबाव समूह यानी कि प्रेशर ग्रुप्स लोकतांत्रिक व्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं क्योंकि वे सरकार को उखाड़ फेंक सकते हैं। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जनमत और नीति निर्माण को प्रभावित कर सकते हैं, नई राजनीतिक दल की स्थापना कर सकते हैं, जी नहीं। सरकार को वित्तीय सहायता प्रदान कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं। इसका आंसर क्या है, जनमत और नीति निर्माण को प्रभावित कर सकते हैं दबाव समूह। ऐसे कई सारे हैं, जैसे कि किसान का, जो किसान की तरफ झुके हुए ग्रुप्स होते हैं वो सरकार पर दबाव ला सकते हैं, मजदूरों के प्रति जो अपना लगाव रखते हैं वो सरकार पर दबाव ला सकते हैं। ये सारे क्या हैं, प्रेशर ग्रुप्स हैं, ठीक। पॉलिटिकल साइंस का एक शानदार एक टॉपिक है ये। 43, भारत में सरकार के किस अंग को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्राप्त है? नन अदर देन पार्लियामेंट, संसद को ही ये शक्ति प्रदान की गई है। क्या करने में? संविधान के किसी भाग को संशोधित करने की। और हम जानते ही हैं 26 जनवरी 1950 से लेकर अब तक हमारे संविधान में 100 से भी ज़्यादा बार संशोधन किए जा चुके हैं, ठीक। तो ये शक्ति किसको प्रदान की गई है? संसद को। 44, भारतीय संविधान के किस संशोधन में मौलिक कर्तव्यों की अवधारणा प्रस्तुत की गई? समान, आ, सवाल आसान है लेकिन कई सारी चीज़ें इससे और जुड़ी हुई हैं, ठीक है, देखने जैसी हैं। आंसर इसका क्या है? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट कब हुआ था? 1976 में हुआ था। इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। Various changes has been made by this amendment act, और इसी के जरिए फंडामेंटल ड्यूटीज़ को जोड़ा गया था। और ये आर्टिकल देख सकते हैं 51 ए में है। जिस समय जोड़ा गया था उस समय फंडामेंटल ड्यूटीज़ कितनी थी? 10। आज की डेट में कितनी है? 11। मेंस एग्जाम में तो फंडामेंटल ड्यूटीज़ लिखने को आ जाती है कभी कभी, आ चुकी है इनफैक्ट, है ना। प्रेम्बल लिखने को आ गया था पूरा पूरा वर्ड बाय वर्ड। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये अवधारणा ली गई है रशिया से। Fundamental duty is taken from Russia on the recommendation of Sardar Swaran Singh committee, ठीक है। पढ़िएगा, अच्छा लगेगा आपको। क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ से ये भी आ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है। Which of the following is not the fundamental duty, important, ठीक, याद रखेंगे। 45, भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? बहुत ही आसान सवाल लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बी आर अंबेडकर के अलावा कोई नहीं हो सकता, ठीक है। सी, आपको क्या करना है, इस समिति में और कौन-कौन से सदस्य थे उनका नाम याद रखिए। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि which of the following is not the member of the drafting committee, okay ma'am, remember. 46, भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेश पर संबंधित है? देखिए आपको पता ही होगा कि हमारा जो संविधान है उसके टोटल 22 भाग हैं। कितने भाग हैं टोटल? 22 भाग हैं।
हर भाग कुछ कहता है, हर भाग में कुछ आर्टिकल्स हैं, किसी भाग में सौ आर्टिकल हैं, किसी भाग में सिर्फ एक आर्टिकल है, यानी कि भाग को इक्वली डिवाइड नहीं किया गया है आर्टिकल वाइज। ठीक है, अगर मैं पार्ट वन की बात करूं तो पार्ट वन में सिर्फ चार आर्टिकल हैं, एक से लेकर चार तक। पार्ट टू की बात करें जिसको सिटीजनशिप कहते हैं, उसमें पाँच से लेकर ग्यारह तक है। फंडामेंटल राइट पार्ट थ्री है जिसमें बारह से लेकर पैंतीस तक है। ठीक है, पार्ट को इक्वली डिवाइड नहीं किया गया है, पहली बात। सवाल यह है कि ये जो हमारा जो केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरीज, उसको किस भाग में रखा गया है? तो उसका आंसर है क्या? भाग छः। बेयर्स एक्ट आप खरीद सकते हैं, आर्टिकल वाइज देख सकते हैं, कभी-कभी क्वेश्चन वहीं से आ जाता है। जैसे कि म्यूनिसिपैलिटीज़ में से जितने सारे आर्टिकल्स दिए हैं ना 243 वाले, वो सब आप देख सकते हैं उसमें से, वेरी इंपॉर्टेंट। 46 का आंसर क्या है? सी। 47, वैधानिक निकायों की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? ठीक है, Statutory bodies are established by which of the following? राष्ट्रपति या राज्यपाल। राष्ट्रपति और राज्यपाल इस प्रकार की संस्थाएं स्थापित नहीं करते हैं। संसद या राज्य विधानमंडल में पारित एक प्रस्ताव, संसद या राज्य विधानमंडल के एक अधिनियम, यही इसका आंसर है क्या? 47 का सी। अच्छा क्वेश्चन है, याद रखेंगे। रेगुलेटिंग बॉडीज़ के पास कौन सी शक्ति नहीं होती? Which of the following power is not enjoyed by the regulating bodies? कानूनों और विनियमों को लागू करने की, enforcement, enforce laws and regulations, make law, supervise and control certain type of activities, protect consumer rights. कुछ विशेष प्रकार की गतिविधियों का पर्यवेक्षण और नियंत्रण करने का इनको अधिकार होता है रेगुलेटिंग बॉडीज़ को। ठीक है, जैसे कि सेबी है, ठीक है, security exchange board of India is an example of what? Regulating body. तो शेयर मार्केट, जो मनी मार्केट, जो कैपिटल मार्केट है, उसमें कुछ रेगुलेट कर सकता है वो। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? सी। क्वासी जुडिशियल यानी कि अर्ध न्यायिक निकाय न्यायालयों से इस मायने में भिन्न है क्योंकि वे कानून की व्याख्या कर सकते हैं, अपने निर्णयों को लागू कर सकते हैं, उन्हें साक्ष्य के सख्त नियमों का पालन नहीं करना पड़ता, जुर्माना और कारावास दोनों लगा सकते हैं। जी नहीं, इन्हें साक्ष्य के सख्त नियमों का पालन नहीं करना पड़ता, क्वासी जुडिशियल बॉडीज। ठीक, आज का लास्ट क्वेश्चन, राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करते हैं? बड़ा आसान सा सवाल है, सभी का सही हो जाएगा। आंसर इसका उपराष्ट्रपति। आर्टिकल 63 में लिखी हुई ये बात, vice president shall be the ex officio chairman of council of state, that is Rajya Sabha. ठीक, तो ये 20 क्वेश्चन ही हमने डिस्कस किए। कोशिश हम करेंगे रिसेंट ट्रेंड्स को पकड़ने की जो लोक सेवा आयोग में चल रहा है उत्तर प्रदेश के। आरओ और एआरओ का पेपर जो अगर रद्द हो जाता है तो उसको एक मॉडल पेपर की तरह आप देख सकते हैं इस वाले एग्जाम, आने वाले एग्जाम के लिए। ठीक है, तो take RO ARO paper रद्द होने के केस में भी और रद्द नहीं होने के केस में भी as a model paper for upcoming exam. Okay, तो बने रहिए Studyforcivilservices के साथ और पढ़ते रहिए। Take care, thank you.